नमस्कार। प्रस्तुत है मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखा हुआ उपन्यास गोदान का चौबीसवां भाग। आगे बढ़ने के पहले जानते हैं पिछले भाग की कहानी। पैसे में कितना दम है? गोबर भोला के घर जाकर अपने बिगड़े संबंध सुधार कर अपने दोनों बैलों को लेकर घर आ जाता है। गाँव के नवयुवकों में उसकी धाक है। गाँव के मुखिया उससे चिढ़ने लगते हैं। गोबर शहर से सब हिसाब किताब सीख कर आया है और अब मुखिया लोग गाँव वालों को ठग नहीं सकते। मुखियों में गोबर को नीचा दिखाने के लिए एक षड्यंत्र रचा जाने लगा। नोखेराम का लगान हालाँकि होरी ने चुका दिया है, पर उसकी ना ही कोई लिखा पड़ी हुई थी, ना ही कोई रसीद दी गई। अब नोखेराम होरी को प्यादे भेजकर लगान की रकम चुकाने को बुलवाता है। इधर घर में आए दिन के झंझटों से तंग आकर गोबर भी शहर वापस चले जाने का फैसला ले लेता है। अब सुनते हैं आगे की कहानी। दोनों भोजन करके बाहर आए ही थे कि नोखे राम के प्यादे ने आकर कहा, चलो, कारिंदा साहब ने बुलाया है। होरी ने गर्व से कहा, रात को क्यों बुलाते हैं? मैं तो बाकी दे चुका हूँ। प्यादा बोला, मुझे तो तुम्हें बुलाने का हुक्म मिला है, जो कुछ अर्ज़ करना हो वहीं चलकर करना। होरी की इच्छा न थी, मगर जाना पड़ा। गोबर विरक्त सा बैठा रहा। लगभग आधे घंटे बाद होरी लौटा और चिलम भरकर पीने लगा। अब गोबर से न रहा गया। पूछा, किस मतलब से बुलाया था? होरी ने भर्राई हुई आवाज़ में कहा, मैंने पाई पाई लगान चुका दिया। वह कहते हैं कि तुम्हारे ऊपर दो साल का बाकी है। अभी उसी दिन मैंने ऊख बेची, पच्चीस रुपए वहीं उनको दे दिए और आज वह दो साल का बाकी निकालते हैं। मैंने तो कह दिया कि मैं एक ढेला न दूँगा। गोबर ने पूछा, तुम्हारे पास रसीद तो होगी? रसीद कहाँ देते हैं? तो तुम बिना रसीद लिए ही रुपए दे देते हो? मैं क्या जानता था कि वो लोग बेईमानी करेंगे? यह सब तुम्हारी करने का फल है। तुमने रात को उनकी हँसी उड़ाई है उसी का दंड है। पानी में रहकर मगर से बैर नहीं किया जाता। सूद लगाकर सत्तर रुपए बाकी निकाल दिए, किसके घर से आएँगे? गोबर ने अपनी सफ़ाई देते हुए कहा, तुमने रसीद ले ली होती तो मैं लाख उनकी हँसी उड़ाता, तुम्हारा बाल भी बांका ना कर सकते थे। मेरी समझ में नहीं आता कि लेन देन में तुम सावधानी से क्यों नहीं काम लेते। यूँ रसीद नहीं देते तो डाक से रुपए भेजो। यही तो होगा कि एक आध रुपया महसूल पड़ जाएगा। इस तरह की धांधली तो न होगी। तुमने आग न लगाई होती तो ऐसा कुछ न होता। अब तो सब मुखिया बिगड़े हुए हैं, बेदखली की धमकी दे रहे हैं। दैव जाने कैसे बेड़ा पार लगेगा।
मैं जाकर उनसे पूछता हूँ। तुम जाकर और आग लगा दोगे। अगर आग लगानी पड़ी तो आग भी लगा दूंगा। वो बेदखली करते हैं तो करें, मैं उनके हाथ में गंगा जली रखा कर अदालत में कसम खिलाऊंगा। तुम दुम दबाकर यहीं बैठे रहो, मैं इनके पीछे अपनी जान लगा दूंगा। मैं किसी का एक पैसा नहीं दबाना चाहता और ना ही अपना एक पैसा खोना चाहता हूँ। वो उसी वक्त उठा और नोखे राम की चौपाल में जा पहुंचा। देखा तो सभी मुखिया लोगों का कैबिनेट बैठा हुआ है। गोबर को देखकर सबके सब सतर्क हो गए। वातावरण में षड्यंत्र की सी कुंठा भरी हुई थी। गोबर ने उत्तेजित कंठ से पूछा, ये सब क्या है कारिंदा साहब कि आपको दादा ने हाल तक लगान चुकता कर दिया, आप तब भी दो साल की बाकी निकाल रहे हैं? यह कैसा गोलमाल है? नोखेराम ने मसनद पर लेटकर रौब दिखाते हुए कहा, जब तक होरी है मैं तुमसे लेन देन की कोई बातचीत नहीं करना चाहता। गोबर ने आहत स्वर में कहा, तो मैं घर का कुछ नहीं हूं? तुम अपने घर में सब कुछ होगे, तुम यहां कुछ नहीं हो। अच्छी बात है, आप बेदखली दायर कीजिए, मैं अदालत में तुमसे गंगा जली उठवा कर रुपए दूंगा। इसी गांव से सौ शहादतें दिलाकर साबित कर दूंगा कि तुम रसीद नहीं देते। सीधे साधे किसान हैं, कुछ बोलते नहीं तो तुमने समझ लिया सब काट के उल्लू हैं। राय साहब वहीं रहते हैं जहां मैं रहता हूँ। गांव के सब लोग उन्हें हवा समझते होंगे, मैं नहीं समझता। रत्ती रत्ती का हाल कहूंगा और देखूंगा कि तुम मुझसे कैसे दोबारा रुपए वसूल करते हो। उसकी वाणी में सत्य का बल था। डरपोक प्राणियों में सत्य भी गूंगा हो जाता है। वही सीमेंट जो ईंट पर चढ़कर पत्थर का हो जाता है, मिट्टी पर चढ़ा दिया जाए तो मिट्टी का हो जाएगा। गोबर की निर्भीक स्पष्टवादिता ने उस अनीति के बख्तर को बेध डाला जिससे सुसज्जित होकर नोखेराम की दुर्बल आत्मा अपने आप को शक्तिमान समझ रही थी। नोखेराम ने जैसे कुछ याद करने का प्रयास करके कहा, तुम इतना गर्म क्यों हो रहे हो? इसमें गर्म होने की कौन सी बात है? अगर होरी ने रुपए दिए हैं तो कहीं ना कहीं टाँके गए होंगे। मैं कल ही कागज निकाल कर देखूंगा। अब मुझे कुछ कुछ याद आ रहा है कि शायद होरी ने रुपये दिए थे। तुम निश्चिंत रहो, अगर रुपये यहाँ आ गए हैं तो कहीं नहीं जा सकते। और तुम थोड़े से रुपए के लिए झूठ थोड़े ही बोलोगे, और ना ही मैं इन रुपयों से धनी हो जाऊंगा। गोबर ने चौपाल से आकर होरी को ऐसा लथाड़ा कि बेचारा बूढ़ा रुआसा हो गया। अरे तुम तो बच्चों से भी गए बीते हो जो बिल्ली के म्याऊं सुनकर भी चिल्ला उठते हैं। कहाँ कहाँ तुम्हारी रक्षा करता फिरूंगा। मैं तुम्हें सत्तर रुपये दिए जाता हूँ, दाता दिन ले तो देकर भरपाई लिख देना। इसके ऊपर तुमने एक पैसा भी दिया ना तो मुझसे एक पैसा भी ना पाओगे। मैं परदेश में इसलिए नहीं पड़ा हूँ कि तुम अपने को लुटवाते रहो और मैं कमाकर भरता रहूं। मैं कल चला जाऊंगा, लेकिन इतना कहे देता हूँ, किसी से एक पैसा उधार न लेना और ना ही किसी को देना। मंगरू दुलारी दाता दिन सभी से एक रुपया सैकड़े सूद कराना होगा।
धनिया भी खाकर बाहर निकल आई, बोली, अभी क्यों जाते हो बेटा? दो चार दिन और रहकर ऊख की बोनी करा लो और कुछ लेन देन का हिसाब भी ठीक कर लो तो चले जाना। गोबर ने शान जमाते हुए कहा, मेरा दो तीन रुपये रोज का घाटा हो रहा है, यह भी समझती हो? यहाँ मैं बहुत बहुत तो चार आने की मजदूरी ही तो करता हूँ और अब की झुनिया को भी लेता जाऊंगा, वहां मुझे खाने पीने की बड़ी तकलीफ होती है। धनिया ने डरते डरते कहा, जैसी तुम्हारी इच्छा, लेकिन वहां वह अकेले कैसे घर संभालेगी, कैसे बच्चे की देखभाल करेगी? अब बच्चे को देखूं कि अपनी सुविधा देखूं, मुझसे चूल्हा नहीं फूका जाता। ले जाने को मैं नहीं रोकती बेटा, लेकिन परदेश में बाल बच्चों के साथ रहना, न कोई आगे न पीछे, सोचो कितना झंझट है। परदेश में संगी साथी निकल आते हैं अम्मा, और यह तो स्वार्थ का संसार है, जिसके साथ चार पैसे गम खाओ वही अपना, खाली हाथ तो माँ बाप भी नहीं पूछते। धनिया कटाक्ष समझ गई, उसके सिर से पांव तक आग लग गई। बोली, माँ बाप को भी तुमने उन्हीं पैसों के यारों में समझ लिया? आंखों देख रहा हूं। नहीं देख रहे हो, माँ बाप का मन इतना निष्ठुर नहीं होता। हाँ, लड़के अलबत्ता चार पैसे कमाने लगे कि माँ बाप से आंखें फेर ली। इसी गांव में एक दो नहीं, दस बीस पर तोख दे दूं। हाँ, माँ बाप कर्ज जमाव करते हैं, लेकिन किसके लिए? लड़के लड़कियों के लिए ही ना, कि अपने भोग विलास के लिए? क्या जाने तुमने किसके लिए कर्ज लिया था, मैंने तो एक पैसा भी नहीं जाना। हाँ, बिना पाले ही इतने बड़े हो गए। पालने में तुम्हारा क्या लगा? जब तक बच्चा था दूध पिला दिया, फिर लावारिस की तरह छोड़ दिया। जो सबने खाया वही मैंने भी खाया। मेरे लिए दूध नहीं आता था, मक्खन नहीं बंधा था। और तुम चाहती हो और दादा भी यही चाहते हैं कि मैं सारा कर्ज चुकाऊं, लगान दूं, लड़कियों का ब्याह करूं। जैसे मेरी जिंदगी में तुम्हारा देने भर के लिए ही है। मेरे भी तो बाल बच्चे हैं। धनिया सन्नाटे में आ गई। एक ही क्षण में उसके जीवन का मृदु स्वप्न जैसे टूट गया। अब तक वह मन में प्रसन्न थी कि अब उसका दुख दरिद्र सब दूर हो जाएगा। जब से गोबर घर आया, उसके मुख पर हास की एक छटा खिली रहती थी। उसकी वाणी में मृदुता, व्यवहारों में उदारता आ गई थी। भगवान ने उस पर दया की है तो उसे सिर झुकाकर चलना चाहिए। भीतर की शांति बाहर सौजन्य बन गई थी। ये शब्द तपते हुए बालू की तरह उसके हृदय पर पड़े और चने की भांति सारे अरमान झुलस गए। उसका सारा घमंड चूर चूर हो गया। इतना सुन लेने के बाद अब उसके जीवन में क्या रस रह गया? जिस नौका पर बैठकर इस जीवन के सागर को वह पार करना चाहती थी, वह टूट गई। तो किस सुख के लिए वह जिए? लेकिन नहीं, उसका गोबर इतना स्वार्थी नहीं है। उसने कभी माँ की बात का जवाब नहीं दिया, कभी किसी बात के लिए जिद नहीं की। जो कुछ रूखा सूखा मिल गया वही खा लेता था। वही भोला भाला, शील स्नेह का पुतला आज ऐसे दिल तोड़ने वाली बातें कर रहा है।
उसकी इच्छा के विरुद्ध तो कुछ नहीं कहा। माँ बाप दोनों ही उसका मुंह जोहते रहते हैं। उसने खुद ही लेन देन की बात चलाई, नहीं उससे कौन कहता कि तुम माँ बाप का देना चुकाना। माँ बाप के लिए क्या यही सुख कम है कि वह इज्जत आबरू के साथ भले मानसों की तरह कमाता खाता है। उससे कुछ हो सके तो माँ बाप की मदद कर दे, नहीं हो सके तो माँ बाप उसका गला न दबाएंगे। झुनिया को ले जाना चाहता है, खुशी से ले जाए। धनिया ने तो केवल उसकी भलाई के ख्याल से कहा कि झुनिया को वहां ले जाने से उसे जितना आराम मिलेगा उससे कहीं ज़्यादा झंझट ही बढ़ जाएगा। उसमें ऐसी कौन सी लगने वाली बात थी कि वो इतना बिगड़ उठा। हो न हो यह आग झुनिया ने ही लगाई है, वही बैठे बैठे उसे मंत्र पढ़ा रही है। यहाँ शौक श्रृंगार करने को नहीं मिलता ना, घर का कुछ न कुछ काम भी करना ही पड़ता है। वहाँ रुपए हाथ में आएंगे, मजे से चिकना खाएगी, चिकना पहनेगी और टांग फैलाकर सोएगी। दो आदमियों की रोटी पकाने में लगता ही क्या है, वहाँ तो पैसा चाहिए। सुना है बाजार में पकी पकी रोटियां भी मिलती हैं। यह सारा उपद्रव उसी ने खड़ा किया है। शहर में कुछ दिन रह भी तो चुकी है, वहाँ का दाना पानी मुंह लगा हुआ है। यहाँ तो कोई पूछता न था, यह भोंदू मिल गया, इसे फांस लिया। जब यहाँ पाँच महीने का पेट लेकर आई थी तब कैसे म्याऊं म्याऊं करती थी। तब यहाँ शरण न मिली होती तो आज कहीं भीख मांगती होती। ये उसी नेकी का बदला है। इसी चुड़ैल के पीछे डांड देना पड़ा, बिरादरी में बदनामी हुई, खेती टूट गई, सारी दुर्गत हो गई। और आज यह चुड़ैल जिस पत्तल में खाती है उसी में छेद कर रही है। पैसे देखे तो आंखें हो गई, तभी ऐठी ऐठी फिरती है, मिजाज नहीं मिलता। आज लड़का चार पैसे कमाने लगा है ना, इसलिए। इतने दिनों बात नहीं पूछी तो सास का पांव दबाने के लिए तेल लिए दौड़ती थी। डायन उसके जीवन की निधि को उसके हाथ से छीन लेना चाहती है। वो दुखित स्वर में बोली, यह मंत्र तुम्हें कौन दे रहा है बेटा? तुम ऐसे तो न थे। तुम्हारे माँ बाप हैं, तुम्हारी बहनें हैं, तुम्हारा घर है, यहाँ बाहर का कौन है? और हम क्या बहुत दिनों तक बैठे रहेंगे? घर की मर्याद बनाए रखोगे तो तुम्ही को सुख होगा। आदमी घर वालों के लिए ही तो धन कमाता है कि और किसी के लिए? अपना पेट तो सुअर भी पाल लेता है। मैं न जानती थी कि झुनिया नागिन बनकर हम ही को डसेगी। गोबर ने तुनक कर कहा, अम्मा मैं नादान नहीं हूं कि झुनिया मुझे मंत्र पढ़ाएगी। तुम उसे नाहक ही कोस रही हो। तुम्हारी गृहस्थी का सारा बोझ मैं नहीं उठा सकता। मुझसे जो कुछ हो सकेगा तुम्हारी मदद कर दूंगा, लेकिन अपने पांवों में बेड़ियां नहीं डाल सकता। झुनिया भी कोठरी से बाहर निकलकर बोली, अम्मा जुलाहे का गुस्सा दाढ़ी पर न उतारो। कोई बच्चा नहीं है कि मैं उसे फोड़ दूंगी। अपना अपना भला बुरा सब समझते हैं। आदमी इसलिए नहीं जन्म लेता कि सारी उम्र तपस्या करते रहे और एक दिन खाली हाथ मर जाए। सब जिंदगी का कुछ न कुछ सुख उठाना चाहते हैं। सबकी लालसा होती है कि हाथ में चार पैसे हों।
धनिया ने दांत पीस कर कहा अच्छा झुनिया, तू ज्ञान न बघार। अब तू भी अपना भला बुरा सोचने योग्य हो गई है। जब यहाँ आकर मेरे पैरों पर सिर रखकर रो रही थी, तब अपना भला बुरा न सूझा था। उस घड़ी हम भी अपना भला बुरा सोचने लगते ना तो तेरा आज कहीं पता न होता। इसके बाद संग्राम छिड़ गया। ताने, मोहाने, गाली गलौज, थुक्का फजीहत, कोई बात न बची। गोबर भी बीच बीच में डंक मारता जाता था। होरी बरौठे में बैठा हुआ सब कुछ सुन रहा था। सोना और रूपा आँगन में सिर झुकाए खड़ी थी। दुलारी, पुनिया और कई स्त्रियाँ बीच बचाव करने में आ पहुँची थी। गर्जन के बीच में कभी कभी बूंदें भी गिर जाती थी। दोनों ही अपने अपने भाग्य को रो रही थी। दोनों ही ईश्वर को कोस रही थी और दोनों अपनी अपनी निर्दोषिता सिद्ध कर रही थी। झुनिया गड़े मुर्दे उखाड़ रही थी। आज उसे हीरा और शोभा से विशेष सहानुभूति हो गई थी, जिन्हें धनिया ने कहीं का न रखा था। धनिया की आज तक किसी से न पटी थी तो झुनिया से कैसे पट सकती थी? धनिया अपनी सफ़ाई देने की चेष्टा कर रही थी, लेकिन न जाने क्या बात थी कि जनमत झुनिया की ओर था। शायद इसीलिए कि झुनिया संयम हाथ से जाने न देती थी और धनिया आपे से बाहर थी। और शायद इसलिए भी कि झुनिया अब कमाऊ पुरुष की स्त्री थी और उसे प्रसन्न रखने में ही ज़्यादा मसलहत थी। तब होरी ने आँगन में आकर कहा, मैं तेरे पैरों पड़ता हूँ धनिया, चुप रह, मेरे मुँह में कालिक मत लगा। हाँ अभी और मन न भरा हो तो और सुन ले। धनिया फुंकार मारकर उधर दौड़ी। तुम भी मोटे डाल पकड़ने चले, मैं ही दोषी हूँ, वह क्या मेरे ऊपर फूल बरसा रही है? होरी ने कहा, अरे जो छोटों के मुँह लगे वह छोटा। धनिया किस तर्क से झुनिया को छोटा मान ले? होरी ने व्यथित कंठ से कहा अच्छा वह छोटी नहीं, बड़ी सही। जो आदमी रहना ही नहीं चाहता, क्या उसे बाँध कर रखेगी? माँ बाप का धर्म है लड़के को पाल पोस कर बड़ा कर देना, वो हम कर चुके। इनके हाथ पाँव हो गए हैं, अब तो क्या चाहती है कि वे दाना चारा लाकर खिलाएँ? माँ बाप का धर्म सोलहों आना लड़कों के साथ है। लड़कों का माँ बाप के साथ एक आना भी धर्म नहीं। जो जाता है उसे आशीष देकर विदा कर दे। भगवान हमारा मालिक है। जो कुछ भोगना बदा है भोगेंगे। चालीस सैतालीस साल इसी तरह रोते धोते कट गए ना? दस पाँच साल और हैं, वह भी कट जाएँगे। उधर गोबर जाने की तैयारी कर रहा था। इस घर का पानी भी उसके लिए हराम है। माता होकर जब उसे ऐसी ऐसी बातें कहें तो अब उसका वह मुँह भी न देखेगा। देखते ही देखते उसका बिस्तर बंध गया। झुनिया ने भी चुंदरी पहन ली। मुन्नू भी टोपी और फ्रॉक पहनकर राजा बन गया। होरी ने आर्द्र कंठ से कहा, बेटा, तुमसे कुछ कहने का मुँह तो नहीं है, लेकिन कलेजा नहीं मानता। क्या जाकर अपनी अभागिन माता का पाँव छू लोगे? इससे कुछ बुरा तो न होगा। जिस माता की कोख से जन्म लिया, जिसका रक्त पीकर पले हो, उसके साथ इतना भी नहीं कर सकते।
गोबर ने मुंह फेर कर कहा, मैं उसे अपनी माता नहीं समझता। होरी ने आंखों में आंसू लाकर कहा, जैसी तुम्हारी इच्छा, जहां रहो सुखी रहो। झुनिया ने सास के पास जाकर उसके चरण को आंचल से छुआ। धनिया के मुंह से आशीष का एक शब्द भी न निकला। उसने आंख उठाकर भी न देखा। गोबर बालक को गोद में लिए आगे आगे था। झुनिया बिस्तर बगल में दबाए पीछे पीछे। एक चमार का लड़का संदूक लिए था। गांव के कई स्त्री पुरुष गोबर को पहुंचाने गांव के बाहर तक आए और धनिया बैठी रो रही थी, जैसे कोई इसके हृदय को आरे से चीर रहा हो। उसका मातृत्व उस घर के समान हो रहा था जिसमें आग लग गई हो और सब कुछ भस्म हो गया हो, बैठकर रोने के लिए स्थान भी न बचा हो। इधर कुछ दिनों से राय साहब की कन्या के विवाह की बातचीत हो रही थी। उसके साथ ही इलेक्शन भी सिर पर आ पहुंचा था, मगर इन सबों से आवश्यक उन्हें दीवानी का एक मुकदमा दायर करना था, जिसकी कोर्ट फीस ही पचास हजार होती थी, ऊपर के खर्च अलग। राय साहब के साले जो अपनी रियासत के एकमात्र स्वामी थे, ऐन जवानी में मोटर लड़ जाने के कारण गत हो गए थे और राय साहब अपने पुत्र की ओर से उस रियासत पर अधिकार पाने के लिए कानून की शरण लेना चाहते थे। उनके चचेरे सालों ने रियासत पर कब्जा जमा लिया था और राय साहब को उसमें कोई हिस्सा देने को तैयार न थे। राय साहब ने बहुत चाहा कि आपस में समझौता हो जाए और उनके चचेरे साले माकूल गुजारा लेकर हट जाएं। यहाँ तक कि उस रियासत की आधी आमदनी छोड़ने पर भी वह तैयार थे, मगर सालों ने किसी तरह समझौता न स्वीकार किया और केवल लाठी के जोर पर रियासत में तहसील वसूल शुरू कर दी। राय साहब को अदालत में शरण जाने के सिवाय और कोई मार्ग न सूझा। मुकदमे में लाखों का खर्च था, मगर रियासत भी बीस लाख से कम की जायदाद न थी। वकीलों ने निश्चय रूप से कह दिया था कि आपकी शर्तिया डिग्री होगी। ऐसा मौका कौन छोड़ सकता है। मुश्किल यही था कि ये तीनों काम एक साथ आ पड़े थे और उन्हें किसी तरह टाला न जा सकता था। कन्या की अवस्था अठारह वर्ष की हो गई थी और केवल हाथ में रुपए न रहने के कारण अब तक उसका विवाह टल जाता था। खर्च का अनुमान एक लाख का था। जिसके पास जाते वही बड़ा सा मुंह खोलता। मगर हाल में एक बड़ा अच्छा अवसर हाथ आ गया था। कुंवर दिग्विजय सिंह की पत्नी यक्षमा की भेंट हो चुकी थी और कुंवर साहब अपने उजड़े घर को जल्द से जल्द बसा लेना चाहते थे। सौदा भी वारे से तय हो गया और शिकार कहीं हाथ से निकल न जाए, इसलिए इसी लग्न में विवाह होना परमावश्यक था। कुंवर साहब दुर्वासनाओं के भंडार थे। शराब, गांजा, अफीम, मदक, चरस, ऐसा कोई नशा न था जो वह करते न हो। और अय्याशी तो रईसों की शोभा है। वह रईस ही क्या जो अय्याश न हो। धन का उपयोग और किया भी कैसे जा सकता है।
मगर इन सब दुर्गुणों के होते हुए भी वह ऐसे प्रतिभावान थे कि अच्छे अच्छे विद्वान उनका लोहा मानते थे। संगीत, नाट्यकला, हस्तरेखा, ज्योतिष, योग, लाठी, कुश्ती, निशानेबाजी आदि कलाओं में अपना जोड़ न रखते थे। इसके साथ ही बड़े दबंग और निर्भीक भी थे। राष्ट्रीय आंदोलन में दिल खोलकर सहयोग देते, हाँ गुप्त रूप से। अधिकारियों से यह बात छिपी न थी, फिर भी उनकी बड़ी प्रतिष्ठा थी और साल में एक दो बार गवर्नर साहब भी उनके मेहमान हो जाते थे। और अभी उनकी अवस्था तीस बत्तीस से अधिक न थी और स्वास्थ्य तो ऐसा था कि अकेले एक बकरा खाकर हजम कर डालते। राय साहब ने समझा बिल्ली के भागों का छीका टूटा। अभी कुंवर साहब षोडशी से निवृत्त ही न हुए थे कि राय साहब ने बातचीत शुरू कर दी। कुंवर साहब के लिए विवाह केवल अपना प्रभाव और शक्ति बढ़ाने का साधन था। राय साहब काउंसिल के मेंबर तो थे ही, यूं भी प्रतिभाशाली भी थे। राष्ट्रीय संग्राम में अपने त्याग का परिचय देकर श्रद्धा के पात्र भी बन चुके थे। शादी तय होने में कोई बाधा न हो सकती थी और वह तय हो गई। रहा इलेक्शन, यह सोने की हंसिया थी जिसे न उगलते बनता था न निगलते। अब तक दो बार वह निर्वाचित हो चुके थे और दोनों ही बार उन पर एक एक लाख की चपत पड़ी थी। मगर अब की एक राजा साहब उसी इलाके से खड़े हो गए थे और डंके की चोट से ऐलान कर दिया था कि चाहे हर एक वोट को एक एक हजार ही क्यों न देना पड़े, चाहे पचास लाख की रियासत मिट्टी में ही क्यों न मिल जाए, मगर राय अमरपाल सिंह को काउंसिल में न जाने दूंगा। और उन्हें अधिकारियों ने अपनी सहायता का आश्वासन भी दे दिया था। राय साहब विचारशील और चतुर थे, अपना नफा नुकसान समझते थे, मगर राजपूत थे और पोतड़ों के रईस थे। वह चुनौती पाकर मैदान से कैसे हट जाएं? यो उनसे राजा सूर्य प्रताप सिंह ने आकर कहा होता कि भाई साहब आप तो दो बार काउंसिल में जा चुके, अब कि मुझे जाने दीजिए, तो शायद राजा साहब ने उनका स्वागत किया होता। काउंसिल का मोह अब उन्हें न था, लेकिन इस चुनौती के सामने ताल ठोकने के सिवाय अब कोई और राह न थी। एक मसलहत और भी थी। मिस्टर तंखा ने उन्हें विश्वास दिलाया था कि आप खड़े हो जाएं, पीछे राजा साहब से एक लाख की थैली लेकर बैठ जाइएगा। उन्होंने यहाँ तक कहा था कि राजा साहब बड़ी खुशी से एक लाख दे देंगे, मेरी उनसे बात हो चुकी है। पर अब मालूम हुआ राजा साहब राय साहब को परास्त करने का गौरव नहीं छोड़ना चाहते और इसका मुख्य कारण था राय साहब की लड़की की शादी कुंवर साहब से ठीक होना। दो प्रतिभाशाली घरानों का संयोग वह अपनी प्रतिष्ठा के लिए हानिकारक समझते थे। उधर राय साहब को ससुराली जायदाद मिलने की भी आशा थी। राजा साहब के पहलू में यह कांटा भी बुरी तरह खटक रहा था। कहीं वह जायदाद इन्हें मिल गई, क्योंकि कानून राय साहब के पक्ष में था, तब तो राजा साहब का एक प्रतिद्वंदी खड़ा हो जाएगा। इसलिए उनका धर्म था कि राय साहब को कुचल डालें और उनकी प्रतिष्ठा धूल में मिला दें।
बेचारे राय साहब बड़े संकट में पड़ गए थे। उन्हें यह संदेह होने लगा था कि केवल अपना मतलब निकालने के लिए मिस्टर तंखा ने उन्हें धोखा दिया। यह खबर भी उन्हें मिली थी कि वो अब राजा साहब के पैरोकार हो गए हैं। यह राय साहब के घाव पर जैसे नमक की तरह था। उन्होंने कई बार तंखा को बुलाया था, मगर वह या तो घर पर मिलते ही न थे या आने का वादा करके भूल जाते थे। आखिर आज खुद उनसे मिलने का इरादा करके वह उनके पास जा पहुँचे। शेष कहानी अगले भाग में। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, अगर आपकी नज़र में, आपकी पहचान में कोई भी ऐसा इंसान हो जिन्हें हिंदी साहित्य से प्रेम है और वह पढ़ सकने में असमर्थ हैं, तो आप इन कहानियों को उन तक ज़रूर पहुंचाएं। धन्यवाद।